Hello guys, welcome to my channel chemical diary. आज मैं आप लोग को पेट्रोकेमिकल के यूनिट्स के बारे में बताऊंगा जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये यूनिट्स आपको बहुत बहुत सारे जॉब देंगे, वो भी high paid high salary jobs देंगे। चलिए आज हम इस इस वीडियो पर बात करते हैं और इसमें समझते हैं। मैंने लास्ट टाइम इस ये वीडियो इंग्लिश में डाला था और आज मैं ये वीडियो हिंदी में बना रहा हूँ ताकि बहुत लोग जिसे इंग्लिश नहीं आती, जो हिंदी में बहुत कंफर्ट फील करते हैं, वो लोग आसानी से सीख सके। चलिए आज मैं आपको इस वीडियो के बारे में बताता हूँ। और आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, देखिए बहुत सारे यूनिट जैसे कि sour water stripper unit, amine regeneration unit और sulphur recovery unit, tail gas treating unit और L S H U liquid sulphur handling unit, diesel hydrotreating, diesel kerosene hydrotreating, hydro treating, hydro cracking, hydro processing और naphtha hydro-treating. ठीक है दोस्तों, मैं आपको ये प्रोसेसेस स्टेप वाइज बताऊंगा ताकि आप लोगों को बहुत आसानी से समझ में आ जाए। देखिए कंटाम सबसे पहले आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है, सावर गैस या सावर फीड और स्वीट फीड और स्वीट गैस। सावर गैस ऐसी गैस है जिसमें कंटेमिनेंट्स हो। कंटेमिनेट वो है जैसे कि सल्फ़र, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और मेटल्स, हैलाइड्स। ये जो कंटेमिनेंट्स है ये आपके मेटल को ख़राब करते हैं। मेनली जैसे कि सल्फ़र है, सल्फ़र जब हाइड्रोजन से रिएक्ट करते हैं या कोई केमिक कोई रिएक्शन से रिएक्ट होता है तो SWS होता है। वो SWS क्या होती है, लाइनों को खा जाती है क्योंकि सल्फ़र एसिडिक है <coughs> इसीलिए तो इस कंटेमिनेंट्स को हटाना बहुत ही ज़रूरी है। तो कंटेमिनेंट्स हटाने के लिए हम सबसे पहला प्रोसेस यूज़ करते हैं वो है हाइड्रो ट्रीटिंग और हाइड्रो प्रोसेसिंग। हाइड्रो ट्रीटिंग का मतलब ये नहीं कि हम पानी से ऐड किया जाते हैं, क्योंकि सबको पता है कि हाइड्रो मीन्स वाटर को कहा जाता है, जैसे हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, ये ये टोटली गलत है। हाइड्रो ट्रीटिंग मीन्स हाइड्रोजन से ट्रीटिंग किया जाता है, हाइड्रोजन गैस से ट्रीटिंग किया जाता है। चलिए हम सबसे पहले सीख लेते हैं कि हाइड्रो ट्रीटिंग। हाइड्रो ट्रीटिंग एक ऐसा मेथड है जहाँ पर फीड फीड देखिए kerosene, kerosene, diesel, natural gas और gas oil, atmospheric residue oil और रेसिड्यू क्रूड ऑयल और रिड्यूस क्रूड नैफ्था। तो इस फीड को जब हाइड्रोजन से रिएक्ट कर किया जाता है तो रिएक्ट करने पर इसमें से कंटेमिनेंट्स रिमूव होते हैं। तो वैसी ही फीड जो होती है उसको कहते हैं ट्रीटेड फीड और स्वीट फीड। और इसको रिमूव करने से देखिए हम इसमें के कंटेमिनेंट्स रिमूव होते हैं। कंटेमिनेंट्स क्या है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। अब आप इधर देखिए हाइड्रोजन ये सल्फ़र इसमें कंटेमिनेट है। हम जब इसमें हाइड्रोजन गैस डालें, हाइड्रोजन सल्फ़र से रिएक्ट करके एच टू एस बनती है, जो हम सल्फ़र रिकवरी यूनिट को भेजेंगे। और नाइट्रोजन हाइड्रोजन से रिएक्ट करके अमोनिया बनता है, जिसको हम सल्फ़र रिकवरी यूनिट को भेजेंगे, ठीक है। हाइड्रोजन ऑक्सीजन से रिएक्ट करके उसको हम, उससे बनता है सावर वाटर, ये sour water stripper unit को जाएगा। और हाइड्रोजन ऐड करने से देखिए हमारे बेनिफिट्स क्या है, एक तो कंटामिनेट रिमूव होते हैं, दूसरा ओलेफिन सैचुरेट होता है, और मेटल हाइलाइट्स जो जो मेटल हार्मफुल है फीड के लिए वो भी रिमूव आते हैं। तो ठीक है, हमने यहाँ तक तो देख लिया कि हाइड्रो प्रोसेसिंग और हाइड्रो ट्रीटिंग क्या है। और हाइड्रो आपने अभी तक हाइड्रो ट्रीटिंग जान गया है, हाइड्रो प्रोसेसिंग जान, जान ली है, तो हाइड्रो क्रैकिंग भी जानना ज़रूरी है। हाइड्रो क्रैकिंग एक ऐसा मेथड है जो मॉलिक्यूल्स को सिंपलर फॉर्म में डिवाइड करते हैं, उसको हाइड्रो क्रैकिंग कहते हैं। ओके ठीक है, ये हमारी फीड है। फीड जनरली हम एग्जांपल लेते हैं, केरोसिन ले लीजिए या डीजल ले लीजिए। चलो हम डीजल ले लेते हैं। मेनली नेचुरल गैस को भी रिमूव किया जाता है ताकि जब नेचुरल गैस एक लाइन से दूसरी लाइन सप्लाई की जाती है, अगर उसमें कंटेमिनेंट्स है तो लाइन कोरोड हो जाएगी और लीक होने के चांसेस होते हैं। तब बहुत ही मुश्किल होगा अगर गैस लीक होगी और जलने के या fire hazard, even explosion hazard भी हो सकता है। तो ऐसा ना होने के लिए हम इसको जनरली ट्रीट करते हैं और इसमें से कंटेमिनेंट्स रिमूव करते हैं, स्पेशली सल्फ़र, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। तो ये हमारी फीड है, इसको हम kerosene hydro-treating कहते हैं। जब हम केरोसिन को हाइड्रोजन से रिएक्ट कर रहे हैं, अगर हम डीजल को हाइड्रोजन से रिएक्ट करेंगे तो उसको diesel hydro-treating कहते हैं, अगर नेचुरल गैस को करेंगे तो उसको नेचुरल गैस हाइड्रो-ट्रीटिंग कहते हैं, या naphtha hydro-treating कहिए अगर नेफ्था यूज़ कर रहे हैं। ठीक है, हमने केरोसिन लिया और यहाँ से हाइड्रोजन लिया, हाइड्रोजन को हाई प्रेशर से, ये एक टैंक में केरोसिन था और high pressure tank hydrogen compressor से जो हाई प्रेशर में आई और यहाँ से एक रिएक्टर में गई और वहाँ से हाइड्रोजन और केरोसिन रिएक्ट होकर इसमें जितने भी कंटेमिनेंट्स हैं, जैसे सल्फ़र है एच टू एस बन गया, नाइट्रोजन है अमोनिया बन गया, और ऑक्सीजन है तो वो सावर वाटर बन गया, और जो ओलेफिन्स है वो सैचुरेट हो जाते हैं और मेटल्स भी रिमूव हो जाते हैं। ठीक है, तो जो हमारा फीड है वो हो गया ट्रीटेड फीड हो गया देखिए, और जिससे हमने हाइड्रोजन रिएक्ट कर दिया, करने पर ये ट्रीटेड फीड हो गया, स्वीट फीड हो गया, डीकंटामिनेटेड फीड हो गया, क्योंकि हमने इसमें से कंटामिनेट रिमूव कर दिया। ठीक है, अब तो हमने फीड में से जो केरोसिन डाला है, इधर से हाइड्रोजन ऐड किया और ट्रीटेड फीड चला गया। लेकिन अब इसमें जो कंटामिनेट्स हमने जो रिमूव किया उसको क्या किया जाए? अगर हम ऐसे ही फेंक देंगे तो हमारा एक लॉस है, दूसरा एनवायरनमेंट के लिए भी सही नहीं है। तो हम इस कंटामिनेट्स का कैसा यूज़ करते हैं ताकि मिनिमल वेस्ट तैयार हो और मैक्सिमम एफिशिएंसी से हम प्रोडक्ट्स निकालें।
तो देखिए ये कंटामिनेट्स का हम कैसे करते हैं। हाइड्रोजन डालने पर ट्रीटेड फीड आ गई और इधर से अब रिटर्न में देखिए बाकी के यूनिट है AGRU और ATU, acid gas removal unit और अमाइन ट्रीटिंग यूनिट, और एक यूनिट है देखिए sour water stripper. ये दो जब देखिए यहाँ पर हम गैस को बोले सो रिएक्ट कराएंगे या केरोसिन को रिएक्ट कराएंगे तो उस रिएक्टर में से जो गैसेस आती है लाइट गैसेस, जिसमें सोर वाटर सोर गैसेस रहती है एच टू एस अमोनिया, वो हम कैसे रिमूव करते हैं। अब मैंने इधर आपको मैंने आपको बताया कि एक सल्फ़र, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन कंटामिनेट है। जब ऑक्सीजन हाइड्रोजन से रिएक्ट करता है तो एच टू ओ बन के तो सोवर वाटर में आ जाता है। और इस प्रोसेस के दौरान ये फीड को क्वेंच करने के लिए और मेटल्स को बता बचाने के लिए हम क्या करते हैं, बॉयलर फीड वाटर और स्ट्रिप वाटर से हम उसको कूलिंग करते हैं। कूलिंग करने पर क्या होता है, बहुत सारा वाटर जनरेट होता, वो वाटर बहुत ही एसिडिक होता है, तो उस वाटर में मैक्सिमम परसेंटेज हाइड्रोजन सल्फाइड का होता है, इसीलिए उसको सावर वाटर कहता है, क्या कहते हैं। और जितना भी सावर वाटर इसमें जनरेट हुआ है वो सावर वाटर इधर इस यूनिट में जाता है। और सावर वाटर जब जनरेट होता है और आगे की जो गैसेस है, जब हम इस फीड को हीट करते हैं रिएक्टर में 300 डिग्री के ऊपर हाइड्रो ट्रीटिंग यूनिट में, तो उस यूनिट में से देखिए हम हमारे पास बहुत सारे गैसेस जनरेट होते हैं जो मेनली एच टू एस है, और वो एच टू एस को हम रिमूव करने के लिए A G R P U unit को भेजा जाता है, एसिड ट्रीटिंग यूनिट और एसिड गैस रिमूवल यूनिट। हाँ, एसिड गैस रिमूवल यूनिट में भेजा जाता है। उसके बाद देखिए ARU को भेजा जाता है, amine regeneration unit. Amine regeneration unit के बाद फिर उसको अमाइन जब रीजनरेट हो गया उसको अमाइन रिक्लेम यूनिट भेजा जाता है। उसके बाद अमाइन ट्रीटिंग यूनिट भेजा जाता है। वो जैसे बस यही है सर्कल, देखिए यहाँ से फिर दोबारा यहाँ आ गया, ठीक है। अब हम देखिए यहाँ से जितना भी सोर वाटर जमा हुआ, जैसे oxygen react with hydrogen sour water बन गया, और हाइड्रो ट्रीटिंग के दौरान बहुत सारा सोर वाटर जनरेट होता है, वो सावर वाटर भी यहाँ पर आता है और वो जाता है sour sour S W S sour water stripper में जाता है, और वहाँ से एच टू एस रिलीज़ होती है, वो SRU को जाती है सोर गैस, और जो रिजल्टेंट वाटर है वो स्वीट वाटर होता है या ट्रीटेड वाटर होता है, जो हम दोबारा प्लांट पे रिसाइकिल कर लेते हैं। तो ठीक है, अभी तक आपने ओवरव्यू देखा है। अब हम स्टेप बाय स्टेप एक एक यूनिट में जाएंगे। हाँ ओके फ्रेंड, अभी मैं आपको बताऊंगा AGRU और एसिड ट्रीटिंग यूनिट।
अब देखिए मैंने आपको बताया कि हमारी जो फीड थी वो हाइड्रो प्रोसेसिंग यूनिट और हाइड्रो ट्रीटिंग यूनिट में उससे कंटामिनेट निकल गया। अब हम जो भी पढ़ेंगे कंटामिनेट्स को कैसे रिमूव कर रहे हैं। ये हमारे पास एक एक रिएक्टर है जिसमें देखिए पैकिंग है, और सॉवर गैस जो कंप्रेसर से आई है, जो यहाँ पर जो सबसे पहले जाएगी नॉकआउट ड्रम। नॉकआउट ड्रम में देखिए यहाँ से रिमूव हो, नॉकआउट ड्रम में जितने भी कंटामिनेट्स हैं यहाँ पर रिमूव हो जाएंगे और हाई प्रेशर से सॉवर गैस इधर आएगी और सॉवर गैस नीचे से जाती है देखिए, क्योंकि ये एक अब्जॉर्प्शन कॉलम है। और टॉप से हम क्या करेंगे, लीन अमाइन स्प्रे करेंगे पंप के ज़रिए। तो जब ये लीन अमाइन स्प्रे होगी तो लीन अमाइन और सॉवर गैस दोनों रिएक्ट होते हैं। रिएक्ट होने पर देखिए इसमें सॉवर गैस में जितनी भी हाइड्रोजन सल्फाइड, अमोनिया जितनी भी है वो सब इसमें ऑब्जर्व हो जाएगी और वो रिच और लीन अमाइन जो है वो ऑब्जर्व होकर रिच अमाइन बन जाएगी। अच्छा, इससे पहले, इस यूनिट से पहले हमको जानना ये ज़रूरी है कि लीन अमाइन क्या है, रिच अमाइन क्या है, ठीक है। लीन अमाइन देखिए ऐसी अमाइन है, अमाइन सबसे पहले हम जान लेते हैं कि अमाइन क्या है। अमाइन एक अल्काइल ग्रुप, एक अमाइन एक बेसिक और कंपोनेंट है। अमाइन एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो अमोनिया से बना हुआ है। Amine are organic compound which is derive from ammonia when hydrogen when hydrogen are remove and replace by alkyl chain. देखिए एन एच थ्री अमोनिया है, ठीक है, हम इसमें से हाइड्रोजन रिमूव करके इसमें अल्काइल चेन लगा देंगे तो वो अमाइन बन जाएगा। फॉर एग्जांपल मैं आपको अभी बताता हूँ, ये एन एच थ्री है, ठीक है। अब मैं इसको रिमूव कर कर एन एच टू बना दिया हूँ और इधर मैं एक आर लगा दिया हूँ, ये है अल्काइल चेन, तो ये अमाइन बन गया। अब मैं चाहे तो इधर एन एच लगाऊंगा, इधर एक आर, इधर एक आर, ये अल्काइल चेन, अल्काइल चेन मैंने लगा दिया। अब ये हमारा बन गया अमाइन। अमाइन बहुत किस्म के होते हैं, देखिए methyl ethanol amine, di ethanol amine, di glycol amine, methyl di ethanol amine और डाई आइसोप्रोपिल अमाइन और टेट्रा इथेनॉल अमाइन, ये सारे अमाइन हैं। अमाइन का बेस मेन फंक्शन ये है देखिए सॉवर गैस को ऑब्जर्व करना। इसे हम कहते हैं अब्जॉर्प्शन कॉलम, जहाँ पर सॉवर गैस ऑब्जर्व होती है। चलिए हम मैं एक अच्छा सा एग्जांपल ले लेता हूँ। ये हमारे पास नेचुरल गैस है और नेचुरल गैस देखिए एक सॉवर गैस है जिस जिसको हमें स्वीट गैस बनाना है। तो एसिड गैस रिमूवल यूनिट और acid treating unit, acid gas treating unit या ए जी टी यू बोलिए या AGR बोलिए। तो यहाँ पर हमारे पास सॉवर गैस आई है जो नेचुरल गैस है मेनली। आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए देखिए यहाँ पर लिख देता हूँ मैं natural gas N G, okay.
ओके चलिए, तो यहाँ से नेचुरल गैस इधर से आई है, वो भी कंप्रेसर, हाई प्रेशर कंप्रेसर से यहाँ से आए, यहाँ से फिर यहाँ गए, यहाँ से यहाँ गए। अब इन बिटवीन क्या हो रहा है देखिए, ये एक नॉकआउट ड्रम है। जब नेचुरल गैस आ रही है उसमें लिक्विड लिक्विड पार्टिकल्स या कंडेंसेट पार्टिकल्स, वाटर पार्टिकल्स जो भी हो गए, तो हम ये नॉकआउट ड्रम में एक एक बीच में एक लोहे के रॉड की तरह होता है। जब गैस इससे स्ट्रक होती है, नॉकआउट होती है, जो भी लिक्विड है इसमें नीचे जमा हो जाता है और वो दोबारा ड्रेन ड्रम को चल जाएगा और जो नेचुरल गैस जिसमें वाटर नहीं है वो इधर आ जाएगी। अब नेचुरल गैस जब नीचे से जाती है तो ऊपर से लीन अमाइन, लीन अमाइन इस पे से स्क्रब होता है और इसमें से जितना भी H two S, ammonia, contaminants है, ये सारे इस लीन अमाइन में ऑब्जर्व हो जाएंगे और रिजल्टेंट अमाइन होगी रिच अमाइन। और यहाँ से स्वीट गैस जाएगी, स्वीट गैस दोबारा नॉकआउट ड्रम से जाएगी, इसमें जो भी अमाइन कलेक्ट हो गया वो दोबारा इसी ड्रेन ड्रम में भेजा, ड्रेन ड्रम में भेजा गया और दोबारा रिसाइकिल किया जाता है। और यहाँ से जो रिजल्टेंट गैस है स्वीट गैस है, स्वीट गैस जब पाइपलाइन के ज़रिए उसको दूसरे यूनिट्स या दूसरे कंट्रीज़ में या सप्लाई करने के लिए भेज दिया जाता है। अब देखिए नेचुरल गैस से कंटामिनेट रिमूव करना बहुत ही नेसेसरी है। अगर आप कंटामिनेट जैसे हाइड्रोजन सल्फाइड और hydrogen sulphide, ammonia, sulphur, nitrogen, oxygen, अगर ये रिमूव नहीं करोगे, नेचुरल गैस की जो पाइपलाइन जा रही है उसमें वो लाइन टाइम बाय टाइम उसमें से वो खा जाएगी, खाने पर सुराख हो जाएगा और एक्सप्लोजन के चांसेस है, हज़र्ड, फायर बहुत ही डिफ़िकल्ट होगा अगर ऐसे होगा। और इवन हर टाइम हम जब ये पाइपलाइन लीक होने लगेगी और आपको पाइप फिर रिप्लेस करना पड़ेगा, ये कंपनी पर भी बहुत सारा कॉस्ट बढ़ जाता है। तो इसी वजह से हम इसको हटाते हैं। और जब नेचुरल गैस दूसरे प्रोसेस के लिए यूज़ किया जाता है तो वहाँ पर भी मेटल्स को खा लेती है, कैटलिस्ट ख़राब कर देती है, इसीलिए हम हटाते हैं। तो इस यूनिट को कहता है एसिड गैस रिमूवल यूनिट और एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट। चलिए हम, मैंने आपको बताया है रिच अमाइन तो बता दिया हूँ मैंने फॉर्मूले के साथ। अब हम, मैं आपको बताऊँ बताऊँगा लीन अमाइन क्या है, रिच अमाइन क्या है। लीन अमाइन ऐसी अमाइन है जिसमें एच टू एस नहीं है और रिच अमाइन ऐसी अमाइन है जिसमें एच टू एस प्रेजेंस है। वो कैसे? अमाइन तो आप जान गए कि अमाइन क्या चीज़ है, कैसे बनती है और अमाइन का फॉर्मूला भी आपने देख लिया है। लीन अमाइन ऐसी अमाइन है, एकदम फ्रेश अमाइन है जिसमें एच टू एस नहीं है। जब ये लीन अमाइन यहाँ से जाएगी तो इसमें से सोर गैस को ऑब्जर्व कर लेगी। अमाइन की एक लोडिंग कैपेसिटी होती है, कई अमाइंस डिफरेंट अमाइन रहते हैं, सबकी अपनी अपनी लोडिंग कैपेसिटी। अगर इस नेचुरल गैस में कंटेंट ज़्यादा है सोर वाटर, सोर गैस का, सोर गैस एक ऐसी गैस है जिसमें कंटामिनेट्स है, तो सोर गैस का कंटेंट के हिसाब से हम अमाइन सेलेक्ट करते हैं। मेन अमाइन सेलेक्ट करने का मेथड यही होता कि सावर गैस में एच टू एस अमोनिया का कंटेंट कितना है, उसी कंटेंट के हिसाब से हम अमाइन सेलेक्ट करते हैं। अगर लो कंटेंट है तो हम लो कॉन्सेंट्रेशन वाली अमाइन लेंगे या D E A, M D A लेंगे। और या टी ई भी ले, ले सकते हैं। अगर एच टू एस ज़्यादा है तो हम एम डी ए लेंगे या और भी उससे अच्छी सूटेबल डाइक्लोकॉल अमाइन, उससे अच्छे सूटेबल अमाइन लेंगे। तो लीन अमाइन का मतलब ऐसी अमाइन है जिसमें एच टू एस नहीं है और एकदम जो रेडी जो रेडीली एच टू एस को ऑब्जर्व कर लेगी। रिच अमाइन ऐसी अमाइन है जो एच टू एस और अमोनिया और कंटामिनेट्स को ऑब्जर्व कर ली है, बस उसे रिच अमाइन कहते हैं। ठीक है, अब आपने lean amine, rich amine, sweet gas, sour gas भी जान गए। स्वीट गैस ऐसी गैस है जिसमें कंटामिनेंट नहीं है। सावर गैस और सोर गैस ऐसी गैस है जिसमें कंटामिनेंट है। वो कंटामिनेंट क्या है? नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, ओके, जो एच टू एस अमोनिया के फॉर्म में रहते हैं आफ्टर हाइड्रो ट्रीटिंग के बाद। तो ठीक है, अब हमने ये तो अब जान गया। अब नेक्स्ट प्रोसेस चलते हैं, amine regeneration unit. मैं आपको अभी बताया कि अमाइन ट्रीटिंग यूनिट, तो अब आप दोबारा देखिए, ये रिच अमाइन है, ये रिच अमाइन को हमको लीन अमाइन बनाना है ताकि दोबारा हम इधर यूज़ कर सकें अमाइन। तो जो वो जो रिच अमाइन है वो आएगी amine regeneration unit को आएगी, जहाँ पर अमाइन को रीजनरेट किया जाता है। अब देखिए वहाँ से रिच अमाइन आई, कहाँ से? एसिड गैस रिमूवल यूनिट से, एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट से अमाइन आई। रिच अमाइन यहाँ पर आ गए, वो आएगी सबसे पहले फ्लैश ड्रम में आएगी। फ्लैश ड्रम में आने के बाद देखिए जिसमें जो भी अगर करना, जो भी हाइड्रोकार्बन्स है वो हाइड्रोकार्बन ड्रेन ड्रम को चल जाएंगे, रिमूव हो जाएंगे, हाइड्रोकार्बन को जाएंगे, और बाकी के जो अमाइन है फ्लैश ड्रम से वो अमाइन रीजनरेटर आएगी। यहाँ पर एक देखिए एक एक्सचेंजर है, जो एक्सचेंज जो इधर आएगी और इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा और इसमें जो हीटेड टेम्परेचर है वो कूल हो जाएगी। बॉटम से जो डिस्टिलेशन टावर का जो बॉटम है उसका टेम्परेचर डाउन करने के लिए हम एक्सचेंजर को भेजेंगे। हम इसको एक्सचेंजर नहीं, हमको इंटरचेंजर कह देंगे तो बहुत अच्छा है, क्योंकि कोल्ड टेम्परेचर हॉट टेम्परेचर दोनों इंटरचेंज हो जा रहे हैं और यहाँ पे जो रिजल्टेंट अमाइन रिच अमाइन जा रही है वो हॉट टेम्परेचर में जाएगी और ये जो हॉट लीन अमाइन है ये कोल्ड हो जाएगी, जो लीन अमाइन स्टोरेज वेजल को जाएगी। ठीक है, ये amine regeneration unit है। इसके लिए मैंने सेपरेट सा वीडियो बनाया, आप देख सकते हैं, जिसमें आपको ओवरव्यू बताऊंगा ताकि कम टाइम में आपको सारे यूनिट्स के बारे में बता दूं। हाँ, जैसे रिच अमाइन आई और इंटरचेंजर से होते हुए ये डिस्टिलेशन कॉलम में आएंगे। इसमें बहुत सारे ट्रेस रहते हैं। ये ट्रेस देखिए डिज़ाइन के हिसाब से बनाए जाते हैं, ये सब कैलकुलेशन होता है, केमिकल बैलेंस। ठीक है, इस डिस्टिलेशन कॉलम में हमारे पास रिबॉयलर होता है जहाँ से स्टीम जाती है, ये स्टीम इधर आती है, रिबॉयलर स्टीम रिबॉयलर में जाती है और रिच अमाइन इसमें आता है और हीटेड होने पर इस लीन अमाइन बन जाता है। जब ये रिच अमाइन को हम डिस्टिलेशन कॉलम में हीट करते हैं, हीट करने पर क्या होता है देखिए जितना भी एच टू एस है पूरा सेपरेट हो जाता है और रिजल्टेंट अमाइन होती है लीन अमाइन, जो स्टोरेज टैंक को भेज दी जाती है। जब लीन अमाइन बन गई है वो lean amine acid gas removal unit को दोबारा यहाँ पर भेजा जाता है। तो लीन अमाइन इधर आती है, फिर रिच अमाइन इधर आती है, फिर यहाँ से जो रिच अमाइन बनी है वो लीन अमाइन दोबारा इधर आ जाती है। देखिए लीन अमाइन आई amine regeneration unit से, फिर वो रिच अमाइन बन गई, एच टू एस इधर से ऑब्जर्व कर लिया, उसके बाद वो दोबारा इधर आ गई, ऐसे ही। तो ये था amine regeneration unit. और हमने तो अमाइन को रीजनरेट कर लिया। अब amine regeneration unit का में से प्रोडक्ट मेन निकला है, देखिए रिफ्लक्स ड्रम से ये गया सल्फ़र रिकवरी यूनिट। तो यहाँ का मेन प्रोडक्ट हमारा जा रहा है सल्फ़र रिकवरी यूनिट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट है जो आपको बहुत सारे जॉब देगी। आप हमेशा केमिकल इंजीनियरिंग के लिए देखते हैं पेट्रोकेमिकल में सल्फ़र रिकवरी यूनिट के बहुत सारे जॉब्स होते हैं। ठीक है, ये सल्फ़र रिकवरी यूनिट है जो amine regeneration unit से जितना भी सावर गैस है वो सल्फ़र रिकवरी यूनिट को जाता है। अगर वहाँ पर कोई प्रॉब्लम होने पर हम उसको डायरेक्ट एसिड फ्लेयर को भेज देते हैं। ठीक है, चलिए हम आगे नेक्स्ट यूनिट के लिए जाएंगे। हाँ, अभी हमने पढ़ा था कि amine regeneration unit, amine regeneration unit के बारे में पढ़ लिया है। अब ये देखिए, ये अमाइन रिक्लेम यूनिट है। अमाइन रिक्लेम यूनिट में देखिए लीन अमाइन जो अमाइन रीजनरेटर से निकली है उसको हमको क्लीन करना है। बस फिल्ट्रेशन मेथड को अमाइन रिक्लेम यूनिट कहा जाता है, क्योंकि जब अमाइन हम जितनी भी कलेक्ट करें वो अमाइन सूटेबल नहीं होगी दोबारा हम उसको एसिड गैस रिमूवल यूनिट को भेजने के लिए, क्योंकि जब हम ये डिस्टिलेशन करेंगे और ये अमाइन जब नेचुरल गैस से रिएक्ट होगी तो इसमें बहुत सारा डस्ट पार्टिकल और कोरोजन होने पर या गैस की चेंज होने पर, इवन वॉल्स में जो ग्रीजिंग की जाती है वो भी जाकर अमाइन डिस्टर्ब हो सकती है। तो उसको हम क्लीन करने के लिए हम उसको भेजेंगे फिल्ट्रेशन के लिए। अब देखिए ये अमाइन गई तो सबसे पहले हम उसको फ़िल्टर में भेजेंगे ताकि इसका टेम्परेचर ठंडा हो जाए। Cooling water supply, cooling water return, तो इससे ठंडा हो गया। उसके बाद अमाइन गई, देखिए लीन अमाइन मैश फिल्टर गई, वहाँ से फिर एक्टिवेटेड कार्बन गई, एक्टिवेटेड कार्बन के बाद लीन अमाइन गई, देखिए मैकेनिकल फिल्टर गई, उसके बाद कैंडल फिल्टर गई, वहाँ के बाद फिर ये लीन अमाइन स्टोरेज गई और ये, ये जाएगी दोबारा अमाइन कॉन्टैक्टर या amine treating unit, amine treating unit या एसिड गैस रिमूवल यूनिट या एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट यहाँ पर दोबारा चले गए। तो अमाइन रिक्लेम यूनिट का फंक्शन यही है, फिल्ट्रेशन ऑफ अमाइन, ताकि अमाइन को दोबारा इम्प्रूव कर सकते हैं। और अमाइन कई बार लॉस भी होती है, जैसे कि कोई प्रोसेस में कैरी ओवर होता है या कोरोजन की वजह से या कहीं लीक्स होने की वजह से, इवन हाई प्रेशर होने की वजह से अमाइन भी गैस के साथ चल जाती है, नेचुरल गैस के साथ। तो जो जो लॉसेस है उसको रिकवर करने के लिए हमारे पास एक ड्रम होता है जिसे कहते हैं अमाइन मेकअप ड्रम या अमाइन ऐड ड्रम, जिसमें हम फ्रेश अमाइन लाते और वो दोबारा इधर ऐड कर देते हैं हम, ऐड करके ताकि यूनिट में हमारे एक कांस्टेंट अमाउंट ऑफ अमाइन फिरता रहे। ठीक है, अब हमने अमाइन रिक्लेम यूनिट भी देख लिया है। चलिए अब हम दूसरी यूनिट की ओर जाते हैं।
हाँ, अभी तक आप लोग ने पढ़ लिया है, देखिए acid gas removal unit, hydrotreating, hydro processing, hydro cracking, sour water unit पढ़ेंगे हम, sour water stripper unit. अभी रिसेंटली आपने amine regeneration unit भी पढ़ लिया है, ठीक है। Sour stripper, sour water stripper, बहुत सारे लोग इसे कहते हैं कि sour water stripper unit बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है और ये बहुत ही ईजी भी है और बहुत डेंजरस भी है। डेंजरस इसलिए क्योंकि इसमें हाइड्रोजन सल्फाइड रिमूव किया जाता है। चलिए देखते हैं, सावर वाटर हमको कई यूनिट से मिलता है, जैसे diesel hydrotreating unit, kerosene hydrotreating unit और सल्फर रिकवरी यूनिट से भी मिलता है सावर वाटर। इवन हमको मिलता है कि देखिए टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट में से भी सावर गैस जनरेट होता है। इस जितना भी sour gas, gas, sour water plant में जनरेट होता है वो पूरा सावर वाटर ये यूनिट को भेजा जाता है। Sour water stripper unit petrochemical complex या रिफाइनिंग कॉम्प्लेक्स में जितना भी जमा होगा यहाँ पर भेजा जाता है। सावर वाटर एक ऐसा वाटर है जिसमें कंटामिनेंट्स है। कंटामिनेंट्स क्या है? Hydrogen, sulphur, nitrogen, oxygen, hydrogen sulphide gas. जब ये रिएक्शन के बाद ये हाइड्रोजन, सल्फर जाकर हाइड्रोजन सल्फाइड बन गई, नाइट्रोजन जाके अमोनिया बन गया, ऑक्सीजन जाके सावर वाटर हो गया। तो ये सावर वाटर आता है, देखिए फ्लैश ड्रम को आता है। फ्लैश ड्रम में इसमें जितने भी हाइड्रोकार्बन्स ऑयल है सेपरेट हो जाएगा और हाइड्रोकार्बन ड्रम में चल जाएगा, ठीक है। यहाँ से जितना भी सावर वाटर है ये sour water stripper को जाएगा और स्ट्रिपर में देखिए यहाँ पर आकर जितना भी सावर गैस है स्ट्रिपर में तो सावर वाटर आएगा। और हमारे पास एक रिबॉयलर है, रिबॉयलर में देखिए इसको हम हीट कर देते, इसमें स्टीम कंटिन्यूसली जाती है और सावर वाटर इसमें आता है और हीटअप होकर इधर जाता है। तो जितना भी सावर वाटर है हीटअप होने पर उससे सावर गैस रिलीज़ होती है और वो sour gas sulphur recovery unit को भेज दिया जाता है और जो रिजल्टेंट वाटर है उसको स्ट्रिप वाटर कहा जाता है, ठीक है। स्ट्रिप वाटर ऐसा वाटर है जो स्ट्रिपर में भेजकर जिसको हीटअप करने से जिसमें से एच टू एस निकल गया उसे स्ट्रिप वाटर कहते हैं। सावर वाटर ऐसा वाटर है जिसमें एच टू एस है। सावर गैस ऐसी गैस है जिसमें H two S content mainly है और कंटेमिनेटेड गैस है उसमें, ठीक है। तो हमने सावर स्ट्रिपर यूनिट में जहाँ से वाटर भेजा और सावर वाटर भेजा और हीटअप करने पर देखिए हमने उसमें से स्ट्रिप वाटर निकाल दिया है और sour gas sulphur recovery unit को भेज दिया। और हमारे पास देखिए सावर वाटर कंडेंसर भी है। जब हमारे कॉलम में हमको देखिए constant temperature, parameters, pressure maintain करना है, अगर प्रेशर बढ़ जाए या टेम्परेचर बढ़ जाए तब हम क्या करेंगे, ये कंडेंसर है जहाँ से हम सावर वाटर को कंट्रोल वाल्व के ज़रिए यहाँ से भेजेंगे जब उसका टेम्परेचर ड्रॉप होगा, ताकि कॉलम में हम एक कांस्टेंट टेम्परेचर और प्रेशर मेंटेन करें, ठीक है। अब देखिए ये सावर वाटर आया और हमारा रिजल्टेंट स्ट्रिप वाटर बन गया और गैस सावर गैस जो सल्फर रिकवरी यूनिट की ओर चले गई है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट यूनिट के बारे में जाते हैं।
Sulphur recovery unit, ये यूनिट बहुत ही इंपॉर्टेंट यूनिट है। इस ये यूनिट बहुत ही वाइटल रोल प्ले करती है कि पॉल्यूशन कम करने में और एनवायरमेंटल नॉर्म्स बनाने में। अब देखिए हमारे पास SWS गैस आ गई है, कहाँ से? सावर वाटर यूनिट से और amine regeneration unit से। तो सोर गैस दो जगह से आ गई और अब हम वो गैस का कैसे प्रोसेसिंग करेंगे, ये सल्फ़र रिकवरी यूनिट है, ठीक है। अब इसमें देखिए सॉवर गैस आई ARU से, SWS से, यहाँ पर हमने इसको हीटअप कर लिया और यहाँ पर भी हमने हीटअप कर लिया। और देखिए सॉवर गैस ये दोनों मिलकर सॉवर गैस हीटर को चले गए जहाँ पर हीटअप हो जाता है। और यहाँ से हमने एयर लिया, एयर को भी हीटअप कर दिया और ये एयर हॉट एयर फर्नेस में गई, सॉवर गैस भी फर्नेस में गई। फर्नेस में जाकर इसका टेम्परेचर, फर्नेस का टेम्परेचर देखिए वो मोर देन थाउजेंड डिग्री होता है। ओके, थाउजेंड डिग्री पर SWS रिएक्ट होती है, रिएक्ट होकर लिक्विड सल्फ़र में बनती है। कैसे बनती है मैं आपको बाद में रिएक्ट रिएक्शन बताऊंगा, नेक्स्ट पेज में बताऊंगा। उससे पहले हम प्रोसेस देख लेते हैं सल्फ़र रिकवरी यूनिट का। तो देखिए हमने सोवर गैस आती है एस आर एस से, SWS से और नॉकआउट ड्रम जाती है और उसमें जितना भी सोर गैस है वो दोबारा ड्रेन ड्रम चल जाएगा। अमाइन यूनिट से सोवर गैस आएगी और अमाइन नॉकआउट ड्रम में क्लिक होगी और जितना भी लिक्विड है ये चल जाएगा। और सोवर गैस अमाइन यूनिट से, sour gas S W S unit से यहाँ पर कलेक्ट होगी और यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक कॉइल में से स्टीम जाएगी, दूसरे में से कंडेंसेट निकल जाएगा। तो सॉवर गैस को हम हीट करके फर्नेस में भेजेंगे। वैसे ही एयर आएगी और इधर ये टैंक है, टैंक में देखिए स्टीम कॉइलिंग लगी हुई है, एयर यहाँ से जाएगी और एयर हीट होकर फर्नेस में जाएगी। फर्नेस में रिएक्शन हो गए जो मैं आपको नेक्स्ट बताऊंगा नेक्स्ट के रिएक्शंस कैसे हो गए। अब इसके बाद जो थाउजेंड डिग्री टेम्परेचर है वो हो जाएगा देखिए waste heat boiler. Waste heat boiler में इसको हम ठंडा करेंगे और जो स्टीम जनरेट हुई वो हम टरबाइन को भेजेंगे और वो टरबाइन से हमारा ये ब्लोअर चलता है और जो रिजल्टेंट स्टीम है वो सल्फ़र कलेक्शन पिट में यूज़ होगी, सल्फ़र का मेंटेन टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। और बॉयलर फीड वाटर जो कंडेंसेट वाटर बना उससे हम हीटर कंडेंसर में डालेंगे और हीटर में स्टीम यूज़ करेंगे। बस स्टीम का यही यूसेज है। तो हमने स्टीम सर्किट पढ़ लिया है। अब देखिए यहाँ से जो सल्फ़र गैस है वो जाएगी कंडेंसर। कंडेंसर में जब ये गैस कूल होगी, जितना भी लिक्विड सल्फ़र है वो यहाँ पर आ जाएगा और जो गैस जो रिमेनिंग कंडेंस जो गैस रिमेनिंग लिक्विड सल्फ़र में नहीं बनी वो तो ऊपर जाएगी और हीटर में फिर दोबारा हीट होके क्रॉस कैटालिटिक रिएक्टर को जाएगी। वहाँ से फिर दोबारा कंडेंसर आएगी, कंडेंसर से फिर लिक्विड सल्फ़र होगा, रिमेनिंग गैस जाएगी, फिर हीटर जाएगी। हीटिंग हम इसलिए करते ताकि प्लगिंग लिक्विड सल्फ़र जाकर क्रॉस रिएक्टर में प्लगिंग ना हो और प्रेशर ड्रॉप ना बढ़े, इसीलिए हम इसको हीट करते हैं ताकि लिक्विड फॉर्म में नहीं गैस फॉर्म में जाए। उसके बाद यहाँ से फिर दोबारा कंडेंसर में आती है। लिक्विड सल्फ़र जितना है पूरा सल्फ़र कलेक्शन पिट में जमा होता है, और जो रिमेनिंग गैस जो थ्री या फोर क्रॉस रिएक्टर से सब सेपरेट नहीं हुई या कन्वर्ट नहीं हुई, वो गैस जाएगी टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट को जाएगी। ये देखिए, ये है tail gas treating unit. Tail gas treating unit जो लास्ट SRU कंडेंसर से आई है उसको हम दोबारा प्री हीट करेंगे, और प्री हीट करने से पहले हम उसको हाइड्रोजन ऐड करेंगे ताकि उसमें रिएक्शन होकर दोबारा एच टू एस गैस बन जाए। उसके बाद एक प्री हीटर भेजेंगे जिसमें स्टीम जाएगी, कंडेंसेट निकलेगा और वो गैस हीट हो जाएगी। फिर वो जाएगी COT reactor, COT catalytic reactor. COT catalytic reactor means close off gas treatment reactor. Okay, यहाँ से हो गया। और कैटालिटिक रिएक्टर के बाद ये जाएगा quench tower gas. Quench tower में देखिए हम बॉयलर फीड वाटर ऐड करेंगे तो जितना भी गैस में सॉवर सॉवर गैस है वो रिएक्ट हो जाएगी और सॉवर वाटर बन जाएगा। सोर वाटर हम sour water stripper unit को भेज देंगे, और जो गैस जो कन जो कन्वर्ट नहीं हुई सोवर वाटर में, जो गैस फिक्स एच टू एस है जो रिमूव नहीं हुई, जो फ्री एच टू एस है वो तो सोर वाटर में डिज़ोल्व हो गई, जो एच टू एस वाटर में डिज़ोल्व नहीं हुई वो हम उसको एच टू एस गैस को भेजेंगे अब्जॉर्प्शन टावर, या इसको हम कहते हैं एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर भेजा जाता है, और यहाँ पर भेजने पर देखिए हम टॉप से लीन अमाइन डाल रहे हैं, नीचे से रिच अमाइन निकलेगी अब्जॉर्ब करने के बाद, और जो रिजल्टेंट गैस है वो जाएगी SRU को जाएगी, और फिर रिच अमाइन को हम दोबारा हीट अप करके लीन अमाइन बना लेंगे। बस यही है टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट। चलिए नेक्स्ट यूनिट की ओर जाते हैं। हाँ, अभी हमने देखा कि बहुत सारा सल्फ़र सल्फ़र रिकवरी यूनिट में जमा हुआ है। ये देखिए, ये है sulphur recovery sulphur collection pit. इसी सल्फ़र कलेक्शन पिट के बारे में जानते हैं। यहाँ पे हमने सल्फ़र डिफरेंट कंडेंसर से कलेक्ट कर लिया है, ठीक है। और इसका इसमें देखिए सल्फ़र जो कलेक्शन पिट है इसमें बहुत सारे पॉइजनस गैसेस होते हैं, तो उस उस गैसेस को निकालने के लिए क्या किया जाता है देखिए, इसमें एक बबलिंग एयर होती है और एक स्वीपिंग एयर होती है। तब हम इसको बबलिंग करते हैं तब क्या होता है देखिए, इसमें से जो भी एच टू एस है वो टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट को दोबारा भेज देंगे। अगर एच टू एस का बहुत ही कम कंटेंट है तो हम उसको इंसिनरेटर को भेज देते हैं, क्योंकि उसमें प्रेशर नहीं रहेगा और बहुत ही कम गैस रहेगी, इसलिए हम उसको इंसिनरेटर को भेज देंगे। अगर ज़्यादा है, कोई प्रोसेस में अपसेट है, ज़्यादा गैस एच टू एस जनरेट हो रही है, तो हम उसको दोबारा टी जी टी यू को भेज देंगे, ठीक है। इस लिक्विड कलेक्शन पिट में देखिए, इसमें एक कॉलम, एक पाइप होता है जिसमें स्प्रिंजर्स होते हैं जो, और इसमें एयर सप्लाई किया जाता है। जब एयर सप्लाई करने पर देखिए इसमें कंटिन्यूसली एयर बबलिंग होती है। एयर बबलिंग होने पर जितना भी एच टू एस है वो पूरा बाहर आ जाता है। और यहाँ पर एक स्वीपिंग एयर दिया जाता है जो एक एग्जॉस्ट फैन की तरह गैस को पूरा अच्छी तरह लेकर आगे के यूनिट में भेज देता है। तो sweeping air is nothing but a gas for exhausting और एक वैक्यूम की तरह होता है। अब जैसे कि हमारे घर में देखिए किचन में एग्जॉस्ट फैन होता है जो सिर्फ और सिर्फ हॉट गैसेस को ऑब्जर्व करता है, लेकिन वाटर हो या के मटेरियल हो नहीं, क्योंकि उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं है। उसी तरह स्वीपिंग एयर भी ऐसे एडजस्ट किया जाता है ताकि वो सल्फ़र को नहीं, ओनली एच टू एस या कंटामिनेट गैसेस को, एग्जॉस्ट गैसेस को ऑब्जर्व कर कर इंसिनरेटर को भेज दिए। ओके, यहाँ पे तो हमने देख लिया है। तो और जो बॉटम से जो सल्फ़र है वो स्टोरेज टैंक को भेजा जाता है, जो स्टोरेज के लिए जो दूसरे कन, जो दूसरे कंपनीज़ को भेजा जाता है ताकि वो लिक्विड सल्फ़र से सल्फ्यूरिक एसिड या shampoos, even chemical drugs, dyes में यूज़ कर ले। और अगर हमारे पास अगर और भी इसको लाइफ लॉन्ग रखना है तो हम उसको सल्फ़र ग्रैनुलेशन यूनिट को भेजा जाता है, जहाँ पर सल्फ़र का ग्रैनुलेशन किया जाता है। सल्फ़र ग्रैनुलेशन इसलिए किया जाता है ताकि सल्फ़र को लॉन्ग लेंथ और अच्छा लंबा टाइम मिले स्टोरेज के लिए। देखिए अगर सल्फ़र को हम सही से स्टोर नहीं करेंगे तो वो ख़राब हो जाएगा, और लिक्विड सल्फ़र को हम कंटिन्यूसली रख नहीं सकते, क्योंकि हम कंटिन्यूसली रखना है तो हम उसको स्टीमिंग देना है। स्टीमिंग देनी पड़ेगी तो बहुत सारी एनर्जी लगेगी, जो एक कंपनी पर बहुत ही ज़्यादा लोड पड़ जाएगा। तो बेटर होगा कि अगर हम उसको ग्रैन्यूल फॉर्म में रख लेंगे तो उसकी रिलायबिलिटी और वैलिडिटी जो लाइफ स्पैन जो रहेगी अच्छी रहेगी, वो कंटामिनेट नहीं होगा एटमॉस्फेयर से। तो देखते हैं हम कि कैसा ग्रैनुलेशन बनाया जाता सल्फ़र रिकवरी यूनिट में। ये देखिए, ये सल्फ़र ग्रैनुलेशन यूनिट है, बहुत ही सिंपल यूनिट है, आप बहुत ही आसानी से समझ सकते हैं। और इसके भी बहुत सारे जॉब्स हैं, जिससे SRU आता है वो भी ग्रैनुलेशन के बारे में डेफिनेटली जानना चाहिए। देखिए ये एक लिक्विड स्टोरेज टैंक में सल्फ़र था। लिक्विड स्टोरेज टैंक हमेशा स्टीमिंग के साथ ही होते हैं, इवन पंप भी स्टीमिंग, लाइनें भी स्टीमिंग, स्टीम जैकेटेड होते हैं, क्योंकि लिक्विड सल्फ़र को आप थोड़ी देर भी स्टीम ना दो और एक ड्रॉप भी ऐसा बाहर गिर गया तो वो पत्थर बन जाएगा। बस यही प्रॉपर्टीज है सल्फ़र की। ठीक है, ये लिक्विड सल्फ़र स्टोरेज टैंक है, यहाँ से पंप किया जाए या ऊपर से सल्फ़र आ रहा है, और इसमें देखिए ये वाटर है और यहाँ पर स्ट्रेनर्स है और इसमें वेट वॉल है और ये वाटर टैंक है और यहाँ पर हीट एक्सचेंजर है। क्योंकि जब वाटर सल्फ़र से रिएक्ट होगा, मिलेगा, तब क्या होता, सल्फ़र का टेम्परेचर तो हाई लिक्विड हाई 130 के अबव रहता, तो वाटर टेम्परेचर कंटिन्यूसली ठंडा गर्म हो जाएगा, तभी ये वाटर इधर स्टोरेज टैंक में कलेक्ट होता है और दोबारा एक्सचेंजर जाकर इधर स्प्रे होता है। अब देखिए आगे क्या होता है।
तो ये यहाँ से आया और यहाँ से कंटिन्यूसली इसका टेम्परेचर बढ़ता है और ये पंप के ज़रिए एक्सचेंजर जाएगा, एक्सचेंजर से ठंडा हो जाएगा। तो वैसे हमने पानी का टेम्परेचर तो मेंटेन कर लिया है। अब ये लिक्विड हॉट सल्फ़र आएगा और आकर इधर जैसा इसमें गिरेगा, इसमें एक इसमें एक मेश टाइप होती है जो बॉल्स टाइप में सल्फ़र को कन्वर्ट करता है ग्रैन्यूल फॉर्म में। तो जैसा वो इधर आता है वो ग्रैन्यूल्स बन के ऐसे बनता है। ये देखिए ग्रैन्यूल्स, देखिए ग्रैन्यूल्स, ये कंटिन्यूसली बनते जाता है। बनने पर क्या होता है, जब सल्फ़र ये पत्थर की तरह बन जाएगा तो ऑब्वियसली पानी ऊपर रहेगा और ये सल्फ़र के बॉल्स नीचे आ जाएंगे। तो ये यहाँ पर ऐसे सल्फ़र जमा हो गए। और जैसे ही इसका वेट, ये एक वेट वॉल है, जनरली हमने कंट्रोल वॉल देखा, प्रेशर वॉल देखा, टेम्परेचर वॉल देखा, ये एक वेट वॉल है जो वेट के ऊपर ओपन होता है। इसके ऊपर देखिए, मैं फॉर एग्जांपल मैं इस पर डालता हूँ वेट वॉल की क्या इसका पोजीशन देखिए, मैं टेन के जी वेट डाला। जैसे इसमें टेन के जी आएगा ये कंट्रोल वॉल खुलेगा और टेन के जी का मटेरियल इसमें आ जाएगा। जैसे टेन के जी बंद हो जाएगा ये बंद हो जाएगा। तो ऐसे कंटिन्यूसली ये प्रोसेस चलता रहता है। देखिए ये वेट वॉल खुला और आया, ये आ गया स्क्रीन्स आया, स्क्रीन्स में गिर गया और जितना भी पानी जो आ गया इसके साथ ये हट जाएगा और यहाँ से वाइब्रेटरी स्क्रीन्स है यहाँ पर हट जाएगा। हटने के बाद देखिए इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक ये कन्वेयर बेल्ट है, या के थ्रू ड्रमिंग को भेजेंगे या तो हम इसको साइलोस में स्टोर करेंगे। और यहाँ पर हॉट एयर पास की जाती है ताकि जितना भी वाटर है इसमें से हट जाए। और जब ये इधर से पास हो लेते जाता है इसमें से मैक्सिमम मॉइस्चर पूरा हट जाएगा, क्योंकि यहाँ से यहाँ ऊपर गया तक सब मॉइस्चर वाटर जितना भी गिर जाएगा और हॉट एयर से पास होने पर एकदम ये ड्राई हो जाता है। और ऑलरेडी हमारे वाइब्रेटरी स्क्रीन है, उसकी उसका मेन फंक्शन ही है कि इसको हम ड्राई रखें। ये यहाँ से आया और यहाँ से पूरा यहाँ से देखिए कन्वेयर बेल्ट से होते होते ये इधर आया हॉपर्स, हॉपर्स या साइलोस जो भी कहिए, यहाँ से फिर इसमें स्टोर कर ले जाते हैं। और जब इसकी कैपेसिटी फुल हो गई तो इसको हम फिर एलोंगेट कर देंगे तो ये यहाँ पर फिलिंग होगी। फिर साइलोस में तो इसकी लॉन्ग कैपेसिटी आप टेन ईयर्स तक भी सल्फ़र रख सकते हैं, वहाँ से फिर आप ट्रक में लोड करके भेज दे सकते हैं। तो ये था सल्फ़र ग्रेनुलेशन यूनिट। अब हम देखेंगे क्लॉस प्रोसेस के reactions. Okay friends, Claus reactions, ये फर्नेस के रिएक्शंस है, ये कैटलिस्ट रिएक्शन है और ये साइड रिएक्शंस है। ओके, हमारे पास SWS गैस कहाँ से आई थी? सल्फ़र रिकवरी यूनिट में SWS गैस देखिए सोर वाटर यूनिट से आई थी और हमारे पास आई थी देखिए amine regeneration unit से आई थी। ये दो मेनली यूनिट है जो जिनका प्रोडक्ट SRU का रॉ मटेरियल है। तो ये देखिए two moles of hydrogen sulphide, three moles of oxygen give rise to two moles of sulfur dioxide plus two moles of hydrogen, uh, two moles of water, highly exothermic reaction. तो यहाँ पर वाटर भी जनरेट होता है। उसके बाद देखिए Two moles of hydrogen sulphide plus S O two sulphur dioxide. Furnace में जब हम हाइड्रोजन सल्फाइड को वाटर एयर से रिएक्ट करते तो ये बनता है। और हाइड्रोजन सल्फाइड में जब हमारी फर्नेस में ऑलरेडी सल्फर डाइऑक्साइड है तो H two S plus S O two ये रिएक्ट होकर बनता है sulphur vapours plus H two O water. ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। अब देखिए ये फर्नेस के रिएक्शंस है, फिर से आपको बता रहा हूँ, देखिए आप क्लियरली देख लीजिए। अगर आपको इसका कुछ पीएफडी या नोट्स चाहिए तो आप मुझे कमेंट्स में मेल कर दीजिए, मैसेज कर दीजिए, मैं आपको मेल कर दूंगा। Two moles of hydrogen sulphide plus three moles of oxygen give rise to two moles of S O two plus water. ये एस ओ टू फर्नेस में होता है क्योंकि वहाँ पर जनरेट हुआ तो वही होगा। फिर दोबारा जब एच टू एस आएगी तो एच टू एस और एस ओ टू रिएक्ट होके सल्फर वेपर बनेंगे और वाटर। ये एंडोथर्मिक रिएक्शन है। और ये जो पहला रिएक्शन था एक्सोथर्मिक। फर्नेस दो डिवीजन में होती है, देखिए ओके, स्टार्टिंग में इधर रिएक्शन होगा और एंडिंग में सल्फर फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाएगा। अच्छा, कैटालिटिक सेक्शन, ये कैटालिटिक सेक्शन ये है, देखिए मॉडरेटली एक्सोथर्मिक रिएक्शन है ये ये क्रॉस रिएक्टर में होता है। Two moles of hydrogen sulphide plus S O two, इससे बनता है सल्फर वेपर और water H two O. Moderately exothermic है। और साइड में रिएक्शंस भी यहाँ पर होते हैं। और हम जो रिएक्टर यूज़ करें उसको क्रॉस रिएक्टर कहते हैं। इसमें हम प्लेटिनम अलूमिना और टाइटेनियम अलूमिना, प्लेटिनम बहुत ही कॉस्टली होता तभी हम टाइटेनियम यूज़ करते हैं, टाइटेनियम अलूमिना यूज़ करते हैं कैटलिस्ट क्रॉस रिएक्टर में। अब रिएक्शन देख लीजिए, साइड रिएक्शन क्या हो रहे है, C O S plus three by two O two, ये टू ये टू कैंसिल, तो three moles of oxygen, S O two और सी ओ टू बन गया। यहाँ सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड बना। और C S two plus three O two give rise to two S O two plus O C O two और sulphur plus oxygen S O two. अब इस अब देखिए इस इस रिएक्शन का बैलेंसिंग भी देख लेते हैं। ये sulphur one molecule one molecule, oxygen two molecule two molecule बराबर है। और इसके भी देख लीजिए कार्बन दो है, कार्बन एक है, कार्बन एक है, सल्फर कितने हैं देखिए दो है, यह भी सल्फर दो है, ऑक्सीजन थ्री टू ज़ा सिक्स है, तो या फिर टू टू ज़ा फोर हो गए, ये टू सिक्स बराबर रिएक्शन है एग्जैक्ट। और ये भी देख लीजिए सी ओ एस, कार्बन एक है, कार्बन एक है, ओ टू फोर है इधर में, तो इधर कितने हैं देखिए ये टू ये टू कैंसिल, तो three O two plus one O two four O two. ये एकदम परफेक्ट बैलेंस रिएक्शन है। अब कैटालिटिक रिएक्शन में भी ये बैलेंसिंग देख लीजिए, H two S two four hydrogen है, फोर हाइड्रोजन है, सल्फर टू थ्री, थ्री सल्फ़र है। तो यह देखिए ये सल्फ़र वेपर बन गया, ये थ्री, थ्री सल्फ़र, ठीक है, ये हो गया। और एच टू एस इसका भी बैलेंसिंग देख लीजिए, क्रॉस रिएक्शन का बैलेंसिंग, फोर हाइड्रोजन, फोर हाइड्रोजन है, टू टू ज़ा फोर हाइड्रोजन, ओके। ऑक्सीजन थ्री, ये टू ऑक्सीजन हो गए और ये थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स, ऑक्सीजन टू हो गए, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस टू सिक्स oxygen, बराबर। अब हमको करना है सल्फ़र, सल्फ़र देखिए टू सल्फ़र है, टू सल्फ़र, तो इसका मतलब फर्नेस का रिएक्शन हमारा परफेक्टली बैलेंस है। और रही बात नेक्स्ट रिएक्शन की, जो एंडोथर्मिक रिएक्शन है, हाइड्रोजन सल्फाइड कितने हैं, फोर है हाइड्रोजन, फोर हाइड्रोजन। ऑक्सीजन कितने हैं देखिए टू है, ऑक्सीजन ओ टू टू है, सल्फ़र एक है, सल्फ़र एक है। ये रिएक्शन परफेक्टली बैलेंस है। ओके फ्रेंड्स, अब आपने तो क्रॉस रिएक्शन भी देख लिया है, क्रॉस और मैंने बहुत सारा कवर कर दिया। अब आपको step by step S R U, A R U, S W S, A T U, amine regeneration unit और बहुत सारे यूनिट्स पता हो गए। लास्ट में मैं जस्ट एक ओवरव्यू की तरह बोलना चाहता हूँ। हाइड्रो ट्रीटिंग ऐसा यूनिट है, हाइड्रो प्रोसेसिंग ऐसा यूनिट है जहाँ पर feed feed naphtha, kerosene, diesel उसको रिएक्ट करते हैं। रिएक्ट करने पर जो प्रोसेस है वो ट्रीटेड सावर सोवर फीड कहा जाता, और जो रिजल्टेंट गैस है उसे हाइड्रो ट्रीटेड केरोसिन या हाइड्रो ट्रीटेड डीजल कहा जाता है, और उसमें से हाइड्रोजन सल्फाइड को रिमूव करने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब देखिए मैंने आपको बहुत सारे यूनिट बता दिए, लेकिन हाइड्रो ट्रीटिंग के बारे में नहीं बताया। हाइड्रो ट्रीटिंग में देखिए मेनली क्या किया जाता है कि आपको बताता हूँ, जस्ट मिनट। हाँ ये देखिए, ये फीड है जो हाइड्रो ट्रीटिंग हो जाती है। हाइड्रो ट्रीटिंग में क्या किया जाता है देखिए, जो रिजल्टेंट फीड है वो ट्रीटेड फीड। हाइड्रो ट्रीटिंग में सबसे पहले हमारे पास एक रिएक्टर होता है जिसमें कैटलिस्ट होता है। कैटलिस्ट देखिए बहुत सारे वेंडर्स होते हैं, कुछ लोग नींबू यूज़ करते हैं, कुछ लोग कोमो। नीमो मतलब निकल मॉलिब्डेनम और कोमो मीन्स कोबाल्ट मॉलिब्डेनम। तो एक रिएक्टर में कैटलिस्ट होता है जो तीन सेपरेट बेड में रखो या एक ही बड़े एक रिएक्टर में चार या पांच बेड बना कर रखिए। तो सबसे पहले एक लाइन में क्या होता है, वहाँ पर हाइड्रोजन और हाइड्रोजन जिसका हाई प्रेशर होता है और फीड जैसे केरोसिन ले लीजिए, केरोसिन और हाइड्रोजन दोनों मिक्स होकर रिएक्टर में जाएंगे। वो रिएक्टर में कैटलिस्ट होता है कोबाल्ट, कोबाल्ट मॉलिब्डेनम या निकल मॉलिब्डेनम, और बहुत कंपनीज़ के अपने अपने पर्सनल कैटलिस्ट है जो कोडिंग देकर रखे। तो वैसे कैटलिस्ट से रिएक्ट होता है। रिएक्ट होने के बाद देखिए हाइड्रोट्रीटिंग रिएक्टर के बाद जो रिजल्टेंट कैटलिस्ट है उसका टेम्परेचर बहुत बढ़ जाता है और उसको क्वेंच करने के लिए हम दोबारा हाइड्रोजन भेजते हैं उसमें, क्योंकि ये एक्सोथर्मिक रिएक्शंस है। जब हाइड्रोजन सल्फर नाइट्रोजन ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट होगा, फीड के साथ रिएक्ट होगा, तो इसका टेम्परेचर बढ़ जाता है। तो और जब रिजल्टेंट टेम्परेचर पहले बेड से जब बढ़ जाता है, हम उसको दूसरे बेड भेजने के लिए हमको फिर टेम्परेचर को डाउन करना पड़ेगा। डाउन करने के लिए हम उसमें हाइड्रोजन ऐड करते हैं। हाइड्रोजन ऐड करने के बाद देखिए दोबारा टेम्परेचर बढ़ जाता है, कूल हो जाता है। फिर दूसरे बेड के बाद फिर हम फिर से हम उसको दोबारा ऐड करते हैं ताकि हाइड्रोजन, सल्फर, नाइट्रोजन और कंटामिनेट जो है वो रिमूव हो जाए। फिर दोबारा third bed, fourth bed, fifth bed, आपकी कैपेसिटी के हिसाब से बेड्स होते हैं। तो उसके बाद जो रिजल्टेंट फीड है जो रिएक्टर से निकला वो उसे रिएक्टर एफ्लुएंट कहते हैं। रिएक्टर एफ्लुएंट को कूल किया जाता है, उसके बाद उसको एक सेपरेटर में भेजा जाता है, जहाँ पर सेपरेटर में देखिए सॉवर वाटर रिमूव होता है और सॉवर गैस रिमूव होती है और हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन या हाइड्रोट्रीटेड डीजल या हाइड्रोट्रीटेड नेफ्था कहा जाता है। तो टॉप से जो गैस रिमूव हो गई वो अमाइन ट्रीटिंग यूनिट को जाएगी, एसिड गैस रिमूवल यूनिट के लिए, और जो बॉटम से जो बूट लेग में सॉवर वाटर जमा हो गया है वो यहाँ पर जाएगा। आपको मैं एक छोटा सा एक डायग्राम बताता हूँ सेपरेटर का। ये एक टैंक है, ये इसका बूट लेग है, ठीक है। हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन डीजल जितना भी रिएक्टर का जो एफ्लुएंट है वो एक कूलिंग मीडिया को भेजा जाता है, एक्सचेंजर को या फिन फैंस को। कूलिंग होने के बाद वो इधर आएगा। ये इसमें जितना भी सॉवर वाटर है यहाँ पे जमा हो जाएगा और ये SWS यूनिट को जाएगा, sour water stripper unit. और यहाँ से जितनी भी गैस है SWS, ये जाएगी एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट को जाएगी। और यहाँ से हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन या हाइड्रोट्रीटेड डीजल, देखिए ये जो diesel hydro-treating का जो रिएक्टर है, रिएक्टर का जो एफ्लुएंट है, सबसे पहले कूल कर देंगे। कहाँ पर? फिन फैन यूज़ कर कर या कोई बड़े कूलर्स यूज़ करेंगे या बहुत सारे फैंस या कंडेंसर्स हम यूज़ यूटिलाइज़ करेंगे, जो भी एफिशिएंट रहा वो यूटिल वो कूल करने के बाद जो फीड है वो इधर हाई प्रेशर सेपरेटर में आएगी, जहाँ पर मिक्स फीड इधर आई आ गई। और यहाँ पे आने पर यहाँ पर एक नॉकआउट वेजल के वैसा तो सेपरेटर रहेगा जो यहाँ पर फिक्स क्लिक होने पर, नॉकआउट होने पर सावर वाटर जितना भी है, क्योंकि वाटर की डेंसिटी ज़्यादा होती है, वो नीचे इधर जमा हो जाएगी और ये सावर वाटर को जाएगा। और आपको, आप जानते हैं कि ऑयल की डेंसिटी कम होती है, तो ऑयल जितना भी कलेक्ट हुआ केरोसिन या हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन या हाइड्रोट्रीटेड डीजल, वो ऊपर होता है। तो सावर वाटर नीचे चला गया, SWS ऊपर चले गई केरोसिन। आपको और भी सिंपल अंडरस्टैंडिंग के देखिए मैं बताता हूँ। ये एक ग्लास है, ओके, इसमें वाटर यहाँ पर जमा हो गया, ठीक है, ये केरोसिन ऊपर रहेगा, ठीक है, ये गैसेस। अब जो वाटर है वो तो यहाँ से निकाल लिए, और जो ऑयल है यहाँ से सेपरेट हो जाएगा, क्योंकि वाटर की डेंसिटी बहुत ही ज़्यादा है तो वो नीचे है, ऑयल की डीजल केरोसिन की डेंसिटी कम है तो पानी के ऊपर है, और गैसेस की डेंसिटी बहुत ही कम है तब वो ऊपर रहेगी। तो जो भी गैसेस है एक एग्जॉस्ट फैन या कंप्रेसर के थ्रू ये पूरा ऑब्जर्व होके ये गैसेस जाएगी एसिड गैस रिमूवल यूनिट और अमाइन ट्रीटिंग यूनिट और एसिड गैस ट्रीटिंग यूनिट को चल जाएगी। तो इस गैसेस में देखिए हाइड्रोजन सल्फाइड है, अमोनिया है, जो हम वाटर में मिक्स होने के बावजूद भी हम इसको रिमूव नहीं कर सके, तो वैसे गैस को हम अमाइन से रिएक्ट कराकर रिमूव करेंगे। बस ये थ्री सेपरेशन है इसमें देखिए। और इसमें जो हाइड्रोजन गैस है, हाइड्रोजन है वो भी वो सेपरेट हो के वो दोबारा कंप्रेसर को चल जाएगी। तो ये, ये मेन, ये मेन अंडरस्टैंडिंग आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि थ्री लेयर सेपरेशन कैसा हो रहा है। वाटर की डेंसिटी ज़्यादा है तो सॉवर वाटर की तरह रिमूव हो गया, और जो उसके बाद है देखिए डेंसिटी डीजल की है, केरोसिन की है, ये ऊपर से हट जाएगा। और भी लाइटर मटेरियल है वो है SWS, जो है गैसेस, या आप उसको ऑफ गैसेस या फ्लू गैसेस भी कह सकते हैं, जिसमें hydrogen sulphide, ammonia, carbon dioxide, carbonyl oxide, जो, जो different gases unreacted gases form में वो इधर से जाएंगे। उसके बाद वो गैसेस को रिएक्ट करने पर जो क्लीन गैस है उसको हम फ्लेयर में भेज देंगे या इंसिनरेटर भेज देंगे ताकि हम उसकी दोबारा हीट रिकवर कर लें। ओके, और ये जो हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन और डीजल है इसको हम भेज सकते हैं। ये सल्फ़र फ्री रहेगी। सल्फ़र फ्री जो आजकल बहुत ट्रेंड चल रहा है कि fuel sulphur fuel without sulphur, तो ये सल अब इसमें सल्फ़र पूरा निकाल दिया गया है, तो ये है। और देखिए ये हाइड्रोट्रीटेड केरोसिन डीजल जब हम इसको दोबारा यूज़ करेंगे या लाइंस के थ्रू भेजेंगे, ना ही वो लाइंस को करोड होने देगी, ना ही कैटलिस्ट को ख़राब करेंगे, क्योंकि इसमें से हमने कंटामिनेट रिमूव कर लिया है। तो हाइड्रो ट्रीटिंग का मेथड बस इतना ही है। हाइड्रोजन को कंप्रेसर के थ्रू एक लाइन में भेजा जाएगा और फीड ये उसी लाइन से जाएगी और हाइड्रोजन प्लस केरोसिन वो जाएगी एक रिएक्टर में। रिएक्टर में रिएक्टर में कैटलिस्ट रहेगा और उसमें फिर हाइड्रोजन मिक्स करते हैं, तब उसमें से एच टू एस निकल जाएगा, अमोनिया निकल जाएगा, हाइड्रोजन सल्फ़र रिएक्ट हो रिएक्शन होगा, क्योंकि एक रिएक्शन फर्नेस है, रिएक्टर है जहाँ पर रिएक्शन लिया हुआ जाता है। तो यहाँ पर रिएक्ट होता है, देखिए हाइड्रोजन सल्फ़र से रिएक्ट होकर एच टू एस बन जाएगा और नाइट्रोजन एच टू एच टू से हाइड्रोजन से रिएक्ट होकर अमोनिया बन जाएगा। तो ये सारा देखिए hydrogen sulphide ammonia H two gas form में यहाँ ऊपर आ जाएगा और जो लिक्विड फॉर्म में है वो इधर आ जाएगा। तो लिक्विड फॉर्म का हम उसको sour water stripper unit भेज देंगे, ये यहाँ भेज देंगे। और जो रिजल्टेड हमारा ट्रीटेड फीड है ये है, देखिए ये इस इस फीड को hydro hydro treated kerosene, hydro treated diesel, इसको हम ट्रीटेड फीड कहते हैं या स्वीट फीड कहते हैं, जिसमें से हमने कंटामिनेट रिमूव कर लिया। हाँ देखिए अब बाकी का फिर जो फीड है वो दोबारा डिस्टिलेशन में जाकर उसमें से हम जेट फ्यूल निकालना है वो आपकी आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से कर लेंगे। तो ठीक है फ्रेंड्स, तो हमने अभी तक क्या क्या जान गया, देखिए सावर गैस जान गया है, हाइड्रोट्रीटेड डीजल। तो ठीक है, अब मैं थोड़ा सा शॉर्ट फॉर्म में कह देता हूँ। सावर गैस एक ऐसी गैस है जिसमें एच टू एस प्रेजेंस है। स्वीट गैस ऐसी गैस है जिसमें एच टू एस रिमूव कर दिया गया है। Okay, amine, amine is the organic compound which is derive from ammonia. Okay, और different types of amine, methyl diethanol amine, diethanol amine, diglycol amine, methyl diethanol amine, di isopropyl amine, tetra ethyl amine, ये सारे अमाइंस हैं। अमाइन का काम होता है कि सॉवर गैस को ऑब्जर्व करना। जो गैस, जो एच टू एस वाटर के ज़रिए रिमूव हो गई वो सोर वाटर में गई। जो एच टू एस जो गैस में अभी प्रेजेंस है जो हम वाटर से रिमूव नहीं कर पाए, उस एच टू एस को हम अब अमाइन से ऑब्जर्व करने पर, अमाइन से रिएक्ट कराते, अमाइन से रिएक्ट करने पर अमाइन ऑब्जर्व कर लेती है, उसके बाद हम उसको रिमूव कर सकते हैं। तो इसीलिए अमाइन का यूज़ किया जाता है। तो ठीक है, हमने सॉवर गैस, अमाइन और amine treating unit, amine treating unit यही है जिससे अमाइन, जिसमें अमाइन को सॉवर गैस से ट्रीट किया जाता है, amine treating unit. Amine regeneration unit ऐसा यूनिट है जहाँ पर अमाइन को रीजनरेट किया जाता है, जो रिच अमाइन से लीन अमाइन में कन्वर्ट होती है और जो रिजल्टेंट एच टू एस है वो SRU को जाता है। ठीक है, next sour water stripper unit. Sour water stripper unit का काम एक ही है, सॉवर वाटर को स्वीट वाटर और सोर गैस में कन्वर्ट करना। टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट में S R U sulphur recovery unit से जो remaining H two S gas जो रिमूव नहीं ही हुई उसको हम टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट को भेजेंगे। और liquid sulphur handling unit, liquid sulphur handling unit एक ऐसा यूनिट है जहाँ पर लिक्विड सल्फ़र को हैंडल किया जाता है और सल्फ़र को लिक्विड फॉर्म में स्टोर किया जाता है। सल्फ़र को लिक्विड फॉर्म में स्टोर करने के लिए देखिए कंटिन्यूस स्टीमिंग देना पड़ता है। एल पी एस स्टीम देंगे हम ताकि सल्फ़र को टेम्परेचर मेंटेन टेम्परेचर मेंटेन करने के लिक्विड सल्फ़र को मेंटेन करने के लिए 130 टू 135 टेम्परेचर मेंटेन करना ज़रूरी होता है और ये टेम्परेचर हम स्टीम के ज़रिए मेंटेन करते हैं। ओके, ये बता दिया। अभी क्या बचा देखिए, मैं आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल बताना चाह रहा हूँ जो अमाइन, अमाइन के लिए है। अमाइन ट्रीटिंग यूनिट और amine regeneration unit का main basic principle, low temperature high pressure, high temperature low pressure, ARU. Amine regeneration unit का एक प्रिंसिपल है। देखिए आपके पास अमाइन है, अमाइन से आपको हाइड्रोजन सल्फाइड निकालना है। निकालने के लिए आप उसको उस रिएक्टर में आप या डिस्टिलेशन कॉलम में हाई टेम्परेचर यूज़ करेंगे, इसका मतलब स्टीम यूज़ करेंगे और लो प्रेशर, प्रेशर कम रखेंगे डिस्टिलेशन कॉलम में और टेम्परेचर ज़्यादा देकर हीट कर कर आप उसमें से एच टू एस निकाल लेंगे। तो principle of amine regeneration unit is to maintain high temperature and low pressure in distillation column. और अमाइन ट्रीटिंग यूनिट या एसिड गैस रिमूवल यूनिट का प्रिंसिपल है low temperature high pressure, low temperature high pressure. और एक चीज़, amine temperature should be ten degree higher than the acid gas to avoid condensation. Again I am repeating, amine temperature should be ten degree higher than the acid gas temperature to avoid condensation. अगर हम टेन डिग्री टेम्परेचर बढ़ा के रखेंगे तो जो गैस है, जो गैस, जो हाइड्रोकार्बन है वो कंडेंस नहीं होगा, इसलिए हमको टेन डिग्री टेम्परेचर बढ़ के रखना है। ठीक है, आज हमने आप, आपको प्रिंसिपल भी मालूम हो गया कि principle of separation of H two S, और ये same principle hydrogen A R U का same principle sour water stripper भी आ, लगाया जाता है, क्योंकि हम sour water stripper में भी हम टेम्परेचर हाई टेम्परेचर मेंटेन करते हैं और लो प्रेशर मेंटेन करते हैं। और ये अमाइन, आप अमाइन हमको अमाइन का प्रॉपर्टीज़ मालूम हो गई और amine different types of amine, amine कैसा बनता। लेकिन और एक चीज़ भी बता दूंगा मैं आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन कई बार इंटरव्यूज़ में पूछा जाता है कि अमाइन कंटेमिनेट होता कैसे।
अमाइन कंटेमिनेट देखिए एक मॉइस्चर से होता है, दूसरा ऑक्सीजन इंग्रेस से होता है, तीसरा कोरोजन, अगर आपकी प्लांट में कोरोजन हो गया है क्लाइंट्स में कोरोजन। चौथा जब वॉल्स की ग्रीस किया जाता है या उसको ऑयलिंग किया जाता है तब अगर अगर पास हुए वॉल तो उसमें अगर ग्रीस चला गया तो भी अमाइन ख़राब होता है। और प्रेजेंस ऑफ हाइड्रोकार्बन, अगर अमाइन में हाइड्रोकार्बन है तो उससे भी अमाइन ख़राब होता है और उसकी वजह से फोमिंग होता है, फोमिंग से प्रेशर ड्रॉप बढ़ता है और आप अमाइन को रिमूव नहीं कर सकते ये। और एक देखिए प्रेजेंस ऑफ ऑर्गेनिक मटेरियल, जैसे कि कार्बन आ गया, जैसे फ़िल्टर लीक हो गया और कार्बन आगे जाकर हो, हो गया और रिएक्शन होकर। चौथा अनस्टेबल साल्ट्स, अनस्टेबल साल्ट्स जैसे कि एक्सचेंजर आप रिबॉयलर है और कंडेंसर है, उधर एकदम से हाई टेम्परेचर या लो टेम्परेचर मेंटेन करने पर क्या होता है, उधर पर साल्ट फॉर्मेशन होता है और साल्ट फॉर्मेशन से जैसे अमोनिया स्ट्रेस होकर अमोनियम सल्फेट भी बन सकता है। तो वो वो साल्ट्स जो जिसे हम अनस्टेबल साल्ट कहते हैं, वो साल्ट अमाइन से रिएक्ट होने पर हमारा अमाइन ख़राब हो सकता है। तो ये रीजंस है जो अमाइन को कंटेमिनेट करते हैं। अब इस अमाइन को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं? एक लाइन जितने भी है या एस एस के यूज़ करिए या अमाइन का हम जिसे हम कोटिंग कहते हैं, नेस कोटिंग, या वो देना। दूसरा, लाइनों में कोरोजन नहीं होने के लिए जितने भी रिएक्टर्स है, टैंक्स है, उसमें स्टोरेज टैंक्स है, उसमें नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग देना ज़रूरी है। नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग सिंपल ब्लैंकेटिंग है। ये देखिए, ये हमारे पास टैंक है, यहाँ पर एक नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग दिया गया है और एक इधर का आउटलेट है, फ्लेयर को जाएगा। सिंपल। अगर इसका जब नाइट्रोजन ब्लैंकेट देने से इसमें कोई ऑक्सीजन नहीं आ गया तो नाइट्रोजन बस इसमें अगर प्रेशर कम हुआ नाइट्रोजन खुलेगा, और अगर प्रेशर ज़्यादा हो गया तो ये फ्लेयर को चल जाएगा। बस इसे ही नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग कहते हैं। तो हम नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग देने पर स्टोरेज टैंक में नाइट्रोजन ब्लैंकेटिंग ब्लैंकेटिंग देना चाहिए, जिसे हमारा अमाइन ख़राब नहीं होगा और जिसमें ऑक्सीजन नहीं जाएगा। ठीक है दोस्तों, और एक बात आपको मैं बताना चाह रहा हूँ, S R U S R U का मेन फंक्शन ये है कि hydrogen process, hydrogen sulphide gas को सल्फ़र सल्फ़र में कन्वर्ट करे। और आपको देखिए हाइड्रो ट्रीटिंग कवर हो गया है, SRU हो गया है और ARU हो गया, SWS हो गया, टेल गैस ट्रीटिंग यूनिट और kerosene hydro-treating. अभी एक बचा हाइड्रो क्रैकिंग। हाइड्रो क्रैकिंग क्या है? हाइड्रो क्रैकिंग बहुत ही सिंपल यूनिट है, बहुत सारे लोग डिफ़िकल्ट हो जाते हैं हाइड्रो क्रैकिंग समझने के लिए। एक सिंपल सा एग्जांपल देता हूँ। Hydro cracking unit is a type of is a type of unit in which reaction take place. For example, hydroprocessing where heavy oil is cracked into the presence of hydrogen and catalyst to give cleaner fuel.
आ, ये बहुत हेवी हो गया, ठीक है। हाइड्रो देखिए हेवी क्रूड ऑयल मॉलिक्यूल है ना, उसको हम सिंपलर फॉर्म में डिवाइड करने के लिए हाइड्रो क्रैकिंग करते हैं। जैसे कोई बिगर मॉलिक्यूल है उसको हम स्मॉलर मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करने के लिए हाइड्रो क्रैकिंग यूज़ करते हैं। जैसे हाइड्रो क्रूड ऑयल एक बड़ा पॉलीमर है, उसको हम मोनोमर में करेंगे, जैसे वेरियस डिस्टिलेट में और गैसेस में या स्मॉलर मॉलिक्यूल में, उसको कहा जाता है कि हाइड्रो क्रैकिंग। क्रैक करना मीन्स जस्ट तोड़ना, एक बड़ा पॉलीमर है जिसको हम तोड़कर कई मोनोमर में बदलेंगे। हेवी ऑयल को हम उसको लाइट ऑयल्स में कन्वर्ट करेंगे, बस इसी को हम कहते हैं हाइड्रो क्रैकिंग। क्रैक करना मीन्स तोड़ना, क्रैक करना, तीन चार पार्ट्स में क्रैक करना। जिस हाइड्रो क्रैकिंग में क्या क्या किया जाता, हेवी ऑयल्स है उसको हम एक रिएक्टर में भेजेंगे जहाँ पर कैटलिस्ट होगा और हाइड्रोजन ऐड करेंगे। हाइड्रोजन ऐड करके जब इसको हम रिएक्ट करेंगे तो वो हो जाएगा हाइड्रो क्रैकिंग प्रोसेस। हमारी फीड है, हेवी फीड है, रिएक्टर में जाएगी और उसमें हाइड्रोजन भी ऐड करेंगे और जो कई डिफरेंट प्रोडक्ट आएँगे वो लाइट डिस्टिलेट्स हो गए, तो क्रैक कर दिया और हमने कई डिस्ट कई डिफरेंट मेथड में कन्वर्ट कर दिया, तो ये हो गया हाइड्रो क्रैकिंग। हाइड्रो क्रैकिंग भी मालूम हो गया और आपको हाइड्रो ट्रीटिंग भी मालूम। तो हाइड्रो ट्रीटिंग और hydro processing both are similar but we have a minor difference. तो आपने आपको पता चलेगा कि हाइड्रो ट्रीटिंग क्या है, हाइड्रो प्रोसेसिंग क्या है और हाइड्रो क्रैकिंग क्या है। और मेन सोर्स देखिए एच टू एस और सी ओ टू ये रिमूव होता है। तो फिर आखिरी में फिर लास्टली मैं वो कहता हूँ कि हम हाइड्रो ट्रीटिंग करो या हाइड्रो प्रोसेसिंग करो या हाइड्रो क्रैकिंग, मेन हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कैटलिस्ट और हाइड्रोजन। तो इस वीडियो में मैंने बहुत सारे यूनिट्स कवर कर लिए। अगर आपको फिर भी अगर कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट करिए, और कमेंट्स में अगर आपको पीएफडी चाहिए, जो भी मैंने एक्सप्लेन किया है पीएफडी या कोई क्वेश्चन है इससे रिलेटेड, तो आप मुझे कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली आपका आंसर दे दूँगा। Thank you very much guys, please subscribe to my channel to keep me motivated. Thank you.